Hello guys, welcome back to TheVolleyGeek YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं पीकेएल का मैच नंबर 50 जो कि तमिल थलाइवास और बेंगलुरु बुल्स के बीच में खेला जाएगा। संडे दिसंबर 31 को जो है मैच होने वाला है। नोएडा लीग में ये मैच है और बेसिकली ये इस साल का आखिरी मुकाबला भी होने वाला है। तो सदर्न डर्बी में कौन जीतेगा, क्योंकि दोनों टीम्स का मोमेंटम अभी जो है उतना अच्छा नहीं दिख रहा है और लीडर बोर्ड में बहुत नीचे बने हुए हैं। तो कौन सी टीम इस मैच में बाजी मार सकती है और कौन से रेडर्स चलेंगे, कौन से डिफेंडर्स चलेंगे, सारी चीज़ें आपको वीडियो में लॉजिकल वे में समझाऊंगा। वीडियो को एंड तक पूरा बिना स्किप करे देखिए और एट the end अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो जो भी लोग फॉलो करना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक दिया गया है। वीडियो के टाइटल पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन खुलेगा, पहला ही लिंक आपको मिल जाएगा जहाँ पर आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हो। कोशिश करूंगा आप लोगों का ज़्यादा टाइम ना लूँ इस वीडियो में, तो मैं इन शॉर्ट इस सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। जो मैं जनरली करता हूं 20 22 25 मिनट के वीडियो में, वो चीज़ें मैं इस बार जो है 15-16 मिनट के आसपास में समेटने की कोशिश करूंगा। तो बहुत कम चीज़ों पर मैं फोकस करने वाला हूँ। पहले लीडर बोर्ड से स्टार्ट करते हैं। बेंगलुरु बुल्स और तमिल थलाइवास ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 10 और 11वें पोजीशन पे, यानी बॉटम से थोड़ा ही ऊपर जो है ये लोग अभी बने हुए हैं। और अगर तमिल थलाइवास की बात करें तो पूरा होम लेग गुजर गया, चारों के चारों मैचेस इन्होंने लॉस किए, उससे पहले भी एक मैच लॉस करके आ रहे हैं। उससे पहले अगर आप देखते हो तो ओवरऑल इन्होंने सिर्फ 2 मैचेस विन किए हैं। अगर आप 8 मैचेस की बात करें तो बेंगलुरु बुल्स ने 9 मैचेस खेले हैं, 3 जीते हैं और जो यहाँ पे आप देखो तो इनके कुल मिला के 6 मैचेस में लॉस रहा है। तो ये इनका अभी तक का ओवरऑल जो है डिस्ट्रीब्यूशन है। तो दोनों टीम्स के लिए इस मैच में जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है और रिसेंट मैचेस की भी मैं आगे चल के आपको बात कर, अ, करूंगा तो उसको जरूर देखिएगा। तमिल थलाइवास की ओर से क्या जो यहाँ पे प्लेइंग इलेवन निक-, सॉरी <laughs> स्टार्टिंग 7 निकल के आती है, क्योंकि देखो अभी मैंने जस्ट क्रिकेट वीडियो रिकॉर्ड किया तो उसके अ, जो है वो थोड़ी चीज़ें यहाँ पे मैं टेक ओवर कर रहा हूँ। तो तमिल थलाइवास की स्टार्टिंग 7 क्या है, नरेंद्र कंडोला को मेरे को लगता है इस मैच में ये लोग वापस स्टार्ट कराएंगे। लास्ट मैच में सब्सटीट्यूट से लाए थे और सब्सटीट्यूट से आके, अ, वो एक जो कह सकते हो हल्का सा स्पार्क ज़रूर हमें नरेंद्र से देखने को मिला था। एक I think 2 point वाली रेड भी की थी, उसके बाद, अ, जाके जो है गुजरात के अगेंस्ट में इनका मै-, लास्ट मैच था और गुजरात के जो मैच थे उसमें बहुत करीबी मैच खेला, ऐसा नहीं कि बहुत डिफरेंस से हार के आ रहे हैं, काफ़ी करीबी मैच खेल के आ रहे हैं। लेकिन जो लास्ट में 1-2 रेड थी जहाँ पे सुपर टैकल सिचुएशन था, जहाँ पे 3 प्लेयर थे या 2 प्लेयर थे, वैसे में जाके जो है यहाँ पे नरेंद्र आउट हो गए, इवन अजिंक्य पवार भी आउट हो गए। तो ये प्लेयर्स जब आउट हो गए तो दिक्कत हो गई टीम के लिए, क्योंकि, अ, I think Himanshu थे ना, अजिंक्य पवार नहीं थे, हिमांशु थे, तो वो आउट हो गए। और इवन, अ, ये सारे प्लेयर जो सुपर टैकल सिचुएशन में जाके रेडिंग डिपार्टमेंट ने कहीं ना कहीं गड़बड़ की, उसकी वजह से हारे हैं मेरे को लगता है, क्योंकि आखिरी मो-, मोमेंट में आके जो है, अ, ये लोग जो है हार गए हैं। तो लास्ट मैच में नरेंद्र को बेंच से लाया गया, इस मैच में लगता है स्टार्ट जरूर कराएंगे और अजिंक्य पवार को भी स्टार्ट कराएंगे, क्योंकि लास्ट 2-3 मैचेस में बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव प्लेयर बन के निकले हैं और टीम के लिए काफ़ी अच्छे यूटिलिटी ऑलराउंडर का काम भी कर रहे हैं, डिफेंस में भी जो थोड़ा बहुत जो है कभी-कभी साथ दे देते हैं। तो ये 2 मेन रेडर होंगे और हिमांशु सिंह खेल सकते हैं, हिमांशु नरवाल खेल सकते हैं या और कोई भी खेल सकता है। इस पोजीशन पे थोड़ा कहना मुश्किल है थर्ड रेडर की भूमिका कौन रखेगा? आ, मेरे को लगता है मोस्ट लाइकली हिमांशु सिंह के साथ जाएंगे, और अगर मान लो हिमांशु सिंह अच्छा नहीं करते तो हिमांशु नरवाल एक बैकअप ऑप्शन ऑलरेडी है टीम के पास, तो वो यूज़ करे जा सकते हैं। ओके, और अब देखो तो कवर पे मोहित और अभिषेक की जोड़ी वापस आ चुकी है। आशीष को एक मैच या दो मैच बीच में खिलाया था, लेकिन वहाँ पे वो ज़्यादा अच्छा फिट नहीं हुआ कॉम्बिनेशन, तो फिर वापस जो है यहाँ पे मोहित खर्ब को जो है लाए हैं, और अभिषेक तो राइट कॉर्नर पे बने हुए हैं और इनको जो है यहाँ पे अभी तक तो चेंज नहीं किया गया। मेरे को लगता है करना चाहिए, लेकिन अभी इस सीजन मेरे को लगता है हल्का सा जो यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखा है। हम जो अभिषेक पुराने अभिषेक दिखते थे सीजन एट सीजन नाइन वाले, वो नहीं दिख रहे अभी थोड़ा हल्का इंप्रूवमेंट इनके मेरे को प्लेइंग स्टाइल में दिख रहा है। सा, साहिल गुलिया और सागर राठी, ये दो प्लेयर जो है यहाँ पे कॉर्नर पे हैं, और साहिल जो है यहाँ पे टीम के सबसे बेस्ट डिफेंडर बन के निकले हैं और टॉप टेन के अंदर ये बने हुए हैं डिफेंडर्स की लिस्ट में, अच्छा काम कर रहे हैं। तो डेफिनेटली साहिल गुलिया एक जो यहाँ पे आप प्लेयर मान सकते हो कि मस्ट हैव प्लेयर्स में से एक होने वाले हैं अगर आप देखते हो तमिल तलाईवास की ओर से। सागर ने भी अच्छा काम किया है, दोनों कॉर्नर ने अच्छा किया है, लेकिन सागर को लास्ट मैच में बेंच से लाया था, मतलब स्टार्ट नहीं करा। नरेंद्र और सागर लास्ट मैच में बेंच पे खेले थे, बाद में आके इन्होंने टीम को ज्वाइन किया था। तो इस मैच में आपको स्टार्ट करते हुए ये लोग देखने को मिल सकते हैं। सब्सटीट्यूट्स की बात करते हैं तो नितेश कुमार, आशीष, लक्षणन है, और उसके अलावा रौनक खर्ब एक राइट कवर ऑप्शन अभिषेक की जगह जतिन पोगाट लाया जाता है बीच बीच में इनको, जब जो है टीम ऑल आउट होने की सिचुएशन रहती है तो वैसे में जो जतिन को लाया जाता है, तो जतिन ग्रैंड लीग में ट्राई करने के लिए एक बेहतर ऑप्शन है। हिमांशु नरवाल भी एक ऑप्शन है जो मे बी हो सकता है हिमांशु सिंह की जगह खेल भी ले। लास्ट मैच में आमिर हुसैन बस्तामी के साथ स्टार्ट किया था, तीन पॉइंट उन्होंने टैकल स्कोर भी किए, लेकिन उसके बाद फिर चेंज कर दिया, सागर को जो यहाँ पे खिला रहे थे। तो ये जो है आपको बेंच पे प्लेयर देखने को मिल जाएंगे। सब्सटीट्यूट्स की सॉरी यहाँ पे रेस्ट ऑफ द स्क्वाड की बात करते हैं तो विशाल चहल एक अच्छा प्लेयर है, लेकिन अभी तक एक भी मैच में इनको जो है यहाँ पे खिलाया नहीं गया, तो इसके पीछे का रीजन मेरे को नहीं पता। हिमांशु एक ऑप्शन है जो ऑलराउंडर का काम करेंगे, बेसिकली डिफेंस कर सकते हैं, डिफेंस में ये राइट लेफ्ट कॉर्नर दोनों खेल सकते हैं, लेफ्ट कॉर्नर ज़्यादा बेहतर खेलते हैं। उसके अलावा सतीश कनन है और सलवामनी एक अच्छा रेडर, अगेन एक लंबे कद का रेडर, इनके पास राइट रेडर अवेलेबल है, अभी तक तो यूज़ नहीं किया गया। मोहम्मद रेजा यहाँ पे देखने को मिलता है, और उसके अलावा यहाँ पे आपको ऋतिक पोघा पोंघल देखने को मिल रहा है और नितिन सिंह। नितिन सिंह को बीच में एक दो मैच खिलाए गए थे, आई थिंक तीन मैचेस में स्टार्ट भी मिला था इनको, उसके बाद तो इनको जो है यहाँ पे नहीं खिला रहे, बेंच पे भी नहीं रख रहे। स्टार्टिंग सेवन की बात करते हैं, बेंगलुरु बुल्स की ओर से क्या देखने को मिल सकती है। भरत नरेश हुड्डा आपको एज अ मेन रेडर इनके खेलते हुए दिखेंगे, और सपोर्ट रेडर के तौर पे विकास कंडोला और नीरज नरवाल। लास्ट मैच सिर्फ एक पॉइंट से यूपी योद्धा के अगेंस्ट में ये लोग हार के आ रहे हैं, और उसमें मेरे को लगा कि कहीं ना कहीं टीम का जो कसूर था, जो मतलब कह सकते हो कि जो रेडिंग टैक्टिक थी, अगेन ये टीम भी रेडिंग के वजह से ही हार के आ रही है। रेडर्स ने अच्छा किया, ऐसा नहीं कि बहुत बुरा कुछ किया। नीरज बेंच से आके पांच पॉइंट निकाले, लास्ट मैच में स्टार्ट नहीं मिला था, ध्यान रखना। अभिषेक सिंह को स्टार्ट कराया था लास्ट मैच में, अच्छा डिसीजन था, लेकिन अभिषेक अच्छा नहीं कर पाए, तो नीरज को यहाँ पे डालना पड़ा और नीरज इस मैच में मोस्ट लाइकली स्टार्ट भी करेंगे। विकास कंडोला अपना काम अच्छे से कर रहे हैं, वो अपना जो डिसेंट सेकंड रेडर वाला जो रोल है वो बिल्कुल बखूबी निभा रहे हैं। भरत हुड्डा को जो यहाँ पे स्टेप अप करना पड़ेगा, ये कंसिस्टेंट नहीं है इस सीजन, इसी वजह से टीम सफर कर रही है, और अगर ये कंसिस्टेंट होते तो मे भी जो टीम कुछ और खेल रही होती, लेकिन अभी फिलहाल जो इनको कंसिस्टेंसी अगर मिलनी है तो भरत को जो है स्टेप अप करना पड़ेगा। अगर भरत नहीं स्टेप अप करते हैं तो फिर इनकी हालत वही रहेगी जो लास्ट मैच में रही, क्लोज आके हार जाएंगे। और इस मैच में दोनों टीम में से कोई एक टीम का एटलीस्ट मेरे को लगता है भला हो जाएगा, क्योंकि यूपी से थोड़ा ऊपर निकलने का दोनों के पास चांसेस चांसेस आज के मैच में है। तो जो भी जीतेगा वो बेहतर इस मैच में कर सकता है। मेरे को मोस्ट लाइकली जो ज़्यादा टीम पे अगर आप देखो तो लग रहा है मेरे को कि बेंगलुरु बुल्स के पास ज़्यादा बेहतर चांस है, क्योंकि कवर इनके अच्छे हैं। सुरजीत और विशाल दोनों ही अच्छा काम कर रहे हैं। विशाल लास्ट मैच में जो है अगेन इस प्लेयर को खिलाया जा रहा है कंसिस्टेंटली। एक दो मैच में बीच में जो है इनको ड्रॉप करा गया था और इनकी जगह जो है एक रोहित नांदल करके एक प्लेयर है उनको खिलाया गया। लेफ्ट कवर पे बैकअप ऑप्शन बहुत अच्छे हैं। और इवन अगर आप सुरजीत की जगह भी देखो तो यहाँ पे भी पोन पार्थिबन सुब्रमण्यन जैसा एक बहुत ही बड़ा एक्सपीरियंस प्लेयर जो है अवेलेबल है। तो टीम के पास ना बैकअप ऑप्शंस उतने ज़्यादा बुरे नहीं है। लास्ट मैच में देखो बेंच से आपको मैं दिखाता हूँ, सुशील ओम आके भी आठ पॉइंट उन्होंने निकाले थे, सात रेड की थी, आठ पॉइंट निकाले थे, बहुत अच्छा काम करके दिया था लास्ट मैच में, बेंच से आके उन्होंने परफॉर्म किया। अब बस एक प्लेयर रह गया है अभिषेक सिंह, अगर वो स्टेप अप करते हैं और वो अच्छा परफॉर्म करते हैं तो टीम का रेडिंग जो डिपार्टमेंट में डिलेमा है वो सॉल्व हो जाएगा। वो अगर सॉल्व होता है तो फिर बेंगलुरु बुल्स आपको धीरे धीरे सेकंड हाफ ऑफ द अगर लीग की बात करते हैं तो वहाँ पे वो क्लाइंब करते हुए ऊपर भी जा सकते हैं। पॉसिबिलिटी पूरी है कि अभी भी ये लोग जो है टॉप सिक्स के अंदर जगह बना सकते हैं। तमिल तलाईवास के पास भी चांस है। सौरभ नांदल और अमन अंटिल की बात करते हैं तो अब तक तो यहाँ पे अमन अंटिल जो है ज़्यादा फॉर्म में अच्छे नहीं दिखे हैं। लास्ट दो मैचेस खास करके बहुत ही ज़्यादा खराब गए हैं। उससे पुराने जो दो तीन मैचेस है वहाँ पे अच्छा किया था। एक खासियत है, राइट रेडर ज़्यादा होंगे तो ही अमन अच्छा करेंगे, अगर लेफ्ट रेडर्स होंगे तो आगे से आके ब्लॉक वाला काम ज़्यादा अच्छा नहीं करते अमन, ठीक है। सौरभ नंदल का ऐसा नहीं है, सौरभ नांदल चाहे वो लेफ्ट रेडर हो चाहे राइट रेडर हो, इनके पास आज वैसे भी रेडिंग ज़्यादा है। लास्ट तीन मैचेस का परफॉर्मेंस आप देख रहे हो, चार तीन करके पॉइंट्स इन्होंने निकाले, हर मैच में अच्छा कर रहे हैं। तो डेफिनेटली सौरभ नंदल आज के मैच में भी एक्शन में बहुत ज़्यादा रहने वाले हैं। ये और विशाल लैथर दोनों इंपॉर्टेंट होंगे, इनको आपको ज़रूर नहीं छोड़ना है। सुरजीत आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, लास्ट मैच में सात टैकल पॉइंट निकाले और उससे पुराने वाले मैचेस में भी देखो तो काफ़ी अच्छा किया हुआ है, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा कुछ बुरा किया है। टीम के लिए सीनियर मोस्ट प्लेयर है और अच्छा कर रहा है इस सीजन में। तो आप कवर्स पे अगर आप देखो तो मैं कहूँगा विशाल ज़्यादा प्रेफर करो, सुरजीत को कम प्रेफर करो और अमन को भी थोड़ा कम प्रेफर करो। अगर कॉर्नर्स की बात करें तो सौरभ नंदल ज़्यादा प्रेफर करो। सब्सटीट्यूट्स की बात करते हैं तो रोहित नांदल जो मैं बोला लेफ्ट कवर पे एक ऑप्शन है विशाल की जगह, मोनू हुडा को बीच बीच में लाया जाता है, ये भी जो है number five fifty number fifty five allrounder, बहुत अच्छा यूटिलिटी ऑलराउंडर है, टैकल बहुत ज़्यादा अच्छे करता है, रेडिंग अभी अगर जरूरत पड़ती है टीम को तो रेडिंग के लिए भी जा सकता है, तो एक अच्छा यूटिलिटी ऑलराउंडर मिल गया। लास्ट मैच में सुशील ने आके अच्छा परफॉर्म किया था। आ, मैं वैसे तो देखो पर्सनली इनको मैंने हरियाणा स्टीलर में जब देखा था तो उतना ज़्यादा मेरे को इंप्रेसिव लगते नहीं थे, और इवन अभी भी जब स्टार्ट कराया गया एक दो मैचेस में रेगुलर बेंगलुरु बुल्स से, तब भी मैं इनके सपोर्ट में नहीं था कि इनको स्टार्ट क्यों कराया जा रहा है, क्योंकि सचिन नरवाल या अभिषेक सिंह ऐसे प्लेयर से ज़्यादा बेहतर प्लेयर नहीं है ये, ठीक है। आप इनको थर्ड रेडर की भूमिका में देख सकते हो, फोर्थ रेडर या इवन बैकअप में, लेकिन स्टार्ट कराने लायक ये प्लेयर मेरे को लगता नहीं है। स्टिल लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं, डेफिनेटली आप इनको अपनी टीम में प्रेफर कर सकते हैं।
लास्ट मैच में बेहतर किया है, सात पॉइंट आई थिंक निकाले हैं। यहाँ पे जो है आई थिंक रिसेंट फॉर्म में थोड़ा गड़बड़ है, ठीक है। सात पॉइंट लास्ट रिसेंट मैच में इन्होंने निकाले हुए, अच्छा करके आ रहे हैं। ये रिसेंट जो यूपी के अगेंस्ट में मैच खेला था। क्वार्टर पैमलुक करके एक पोलैंड का प्लेयर इनके पास है, रण सिंह है जो बैकअप ऑप्शन लेफ्ट कॉर्नर पे अमन की जगह, और अभिषेक सिंह एक right raider again last match में स्टार्ट कराया, अच्छा नहीं किया तब जाके जो है बेंच पे बिठाया है। और इस मैच में मोस्ट लाइकली आपको बेंच से ही खेलते हुए देखने को मिलेंगे क्योंकि नीरज इस मैच में स्टार्ट मोस्ट लाइकली करने वाला। रेस्ट ऑफ द स्क्वाड देखते हो तो बहुत बड़ा है, यहाँ पे लंबी लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। सचिन नरवाल एक अच्छा ऑप्शन यहाँ पे है। मोहम्मद लिटन अली अभी भी आई थिंक टीम के साथ जुड़े नहीं है, आई थिंक वीज़ा इशू ऐसा कुछ है इसी वजह से वो नहीं जुड़े हैं क्योंकि बांग्लादेश के प्लेयर है। उसके अलावा देखो तो प्रतीक एक ऑप्शन है जो लेफ्ट कवर पे अगेन विशाल की जगह एक अच्छा ऑप्शन, और वहीं पे सुंदर एक जो है लेफ्ट कॉर्नर ऑप्शन है, ये भी एक ऑप्शन है। और उसके अलावा और भी बहुत यहाँ पे प्लेयर्स हैं जो मे बी अगर टीम को ज़रूरत पड़ती है तो आ सकते हैं अंदर, ठीक है। लेफ्ट कॉर्नर पे आदित्य पवार, तो ये भी जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। टोटल 12 मैचेस हेड टू हेड में खेले गए हैं, दो जीते सिर्फ तमिल तलाईवास ने, 10 मैचेस बेंगलुरु बुल्स ने जीते हैं। बेंगलुरु बहुत एक्सेलेंट परफॉर्म करता है जब भी जो है यहाँ पे प्रो कबड्डी में इनका हेड टू हेड की बात आती है। तो रिसेंट कुछ मैचेस को मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, आप इसको जो है यहाँ पे अपने अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे इसको जो है यहाँ पे एनालाइज करना। मैं आपके सामने स्टैट्स डाल दिया हूँ ताकि आपको एक एज अ रेफरेंस थोड़ा बहुत आइडिया लग जाए। अब स्टैट को रीड करने का मैं आपको ग्लॉसरी बता देता हूँ कैसे रीड कर सकते हो। आरपी यानी रेड पॉइंट्स हैं और टीकेएल यानी टैकल पॉइंट्स हैं, तो मैंने सभी प्लेयर्स के वैसे पॉइंट्स में डाले हुए हैं। और ब्रैकेट के अंदर जो है वो फेल्ड अटेम्प्ट्स हैं। रेड पॉइंट के आगे अगर ब्रैकेट में कुछ लिखा हुआ है तो वो फेल्ड रेड्स हैं, मतलब उसका माइनस में वन जाता है, एक रेड माइनस होने पे मतलब फेल्ड होने पे माइनस वन जाता है, और टैकल फेल होने पे दो जाता है, तो उसको मैंने यहाँ पे फेल्ड अटेम्प्ट्स को ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ठीक है। प्लेयर के नाम के आगे अगर स्टार लिखा हुआ है इसका मतलब है उस मैच में वो पर्टिकुलर प्लेयर बेंच से आके खेला था। और आप देख सकते हो सीजन एट के कुछ मैचेस में देखो तो यहाँ पे आपको आई थिंक दिखेगा सुरजीत सिंह जो तमिल तलाईवास के होके खेलते थे उस टाइम पे, मैंने अभी उनको बेंगलुरु बुल्स में डाला हुआ है नाम, आप उसको इग्नोर कर सकते हो, मतलब वो स्टैट को आप इग्नोर कर सकते हो क्योंकि वो अलग टीम से खेल रहे थे, लेकिन मैंने बस उसको मेंशन किया है ताकि आपको आइडिया लग जाए कि हाँ इस मैच में ये प्लेयर खेल भी रहा था, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको मेंशन यहाँ पे किया हुआ है, तो आप ऐसे देख सकते हो। आ, बाकी सारा मैंने आपको बता दिया, आप खुद से अपना रीड कर लेना, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, वही कुछ चुनिंदा प्लेयर्स हैं जो हमेशा अच्छा कर रहे हैं वही कर रहे हैं। अजिंक्य पवार और साथ में यहाँ पे नरेंद्र कंडोला हो गए, हिमांशु नरवाल हो गए, ये सारे प्लेयर लेफ्ट रेडर्स हैं और ये लेफ्ट रेडर्स जाएंगे सौरभ नांदल, विशाल लाथर, आज इसीलिए बोला ये दो प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। और अमन अंटिल, अमन अंटिल ने भी काफ़ी ठीक काम किया है, लेकिन एक चीज़ और रिपीट कर रहा हूँ, आगे से आके ब्लॉक करने वाला काम ज़्यादा अच्छा नहीं करते अमन, तो आप मेनली सौरभ नांदल और विशाल लाथर को मान के चल सकते हो कि ये इंपॉर्टेंट बनेंगे। हिमांशु सिंह अगर खेले या जतिन पोगाट, जतिन पोगाट हो गई, हिमांशु सिंह अगर ना स्टार्ट, हिमांशु नरवाल खेले तब तो आप सौरभ नांदल और विशाल के ऊपर ज़्यादा अच्छे से फोकस करो। अगर मान लो हिमांशु सिंह खेलते हैं तो आप हल्का सा अमन के ऊपर भी थोड़ा फोकस कर सकते हो। और सुरजीत लास्ट मैच में काफ़ी ठीक ठाक करके आ रहे हैं, तो उस बेसिस पे अगर आप पिक करना चाहते हैं तब भी पिक कर सकते हैं। और अगर बेंगलुरु बुल्स की रेडिंग की बात करें तो भरत हुड्डा और नीरज नरवाल, ये दोनों प्लेयर दोनों साइड से रेड कर सकते हैं। भरत कभी लेफ्ट से जाते हैं, नीरज भी कभी लेफ्ट से जाते हैं, ज़्यादा लेफ्ट पे जाते हैं, लेकिन राइट पे भी रेडिंग कर लेते हैं। तो मैंने चारों डिफेंडर्स का आगे नाम लिखा हुआ है क्योंकि ये कब किस साइड से रेड करेंगे पता नहीं है, इसीलिए मैंने दोनों साइड इनको डाला हुआ है। आ, कभी भी राइट से जाएंगे कभी भी लेफ्ट से जाएंगे, तो इसीलिए। विकास कंडोला और सुशील ओम, ये दो प्लेयर्स हैं जो पक्का लेफ्ट से ही करने वाले हैं, ये लेफ्ट रेडर्स है, इनको राइट साइड से रेडिंग नहीं आती है, लेफ्ट से ही करते हैं। सागर राठी इंपॉर्टेंट होंगे, एंकल्स अच्छे लिए लास्ट मैच में, इवन थाई होल्ड भी अच्छा करते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे जो है एंकल होल्ड अच्छे कर लेते हैं। और मोहित मोहित का थोड़ा लग रहा है इस सीजन जो यहाँ पे मे बी ये उतना ज़्यादा अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो मोहित आप मे बी इग्नोर करना चाहो, लेकिन साहिल और सागर दोनों इंपॉर्टेंट आज के मैच में। अगर आप डिफेंस से देख रहे हो तो Tamil Thalaivas की ओर से वो दो प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे। और अगर अभी फिलहाल के लिए फाइनल कॉम्बिनेशन की बात करें जो मैंने ड्राफ्ट किया हुआ है, तो अगेन मेरे को लगता है यहाँ पे मैंने इसको डिलीट किया था, ये अगेन प्रदीप नरवाल का नाम क्यों आ रहा है मेरे को समझ नहीं आ रहा, मेरे को लगता है कोई एडिटर में इशू है। ठीक है, मैं अगले मैच से आपको इस चीज़ को फिक्स करने की कोशिश करूंगा। <laughs> मैंने सब कुछ एडिट किया था और इसको डिलीट भी किया था मैंने, ये वापस कैसे आ गया मेरे को नहीं पता, तो इसको इग्नोर कर देना गाइस। इसको थोड़ा बहुत जो यहाँ पे आ, मेरे को लगता है कहीं ना कहीं इशू है, मैं उसको फिक्स करने की कोशिश करूंगा। तो, तो बस इस मैच के लिए मैं अपॉलोजी चाहता हूँ। भरत को मैंने कैप्टन किया है और अजिंक्य पवार को वाइस कैप्टन किया है क्योंकि उनका ऑलराउंडर परफॉर्मेंस के बेसिस पे, ठीक है, बस इसी की वजह से, वरना मैं यहाँ पे डिफेंस के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा था। साहिल को वाइस कैप्टन कैप्टन में, सौरभ नंदल को कैप्टन वाइस कैप्टन में मैं ट्राई करना चाहता था एक्चुअल में, क्योंकि इस मैच में मेरे को लग रहा है रेडर्स से ज़्यादा डिफेंडर्स काम कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने जो है यहाँ पे डिफेंडर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन करने का सोचा था। लेकिन मैं आपके लिए सेफ कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर रहा हूँ अभी ड्राफ्ट के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ से कॉम्बिनेशन लगा के छोड़ देते हैं और वो खेल नहीं पाते हैं, तो आप लोगों के लिए मैंने यहाँ पे सेफ कॉम्बिनेशन प्रोवाइड किया है। नरेंद्र को मैंने अपनी टीम में रखा है, अगर नरेंद्र स्टार्ट ना करे, जो कि मेरे को लगता है बहुत अनलाइकली होगा, लेकिन अगर स्टार्ट ना करे तो फिर इनकी जगह आप चेंज कर लेना जो भी प्लेयर खेल रहा है, ठीक है। उनमें से मैं अगर पिक एंड चूज करना चाहूँ तो विकास कंडोला सबसे बेस्ट रहेगा। अगर आप नरेंद्र नहीं खेल रहे तो विकास कंडोला को पिक करो, और अगर मान लो यहाँ पे अगर हिमांशु नरवाल खेल रहे हैं तो मे बी मे बी हल्का सा मैं उनको प्रीफर करूंगा, वरना एक डिफेंडर एक्स्ट्रा ले लो सागर राठी, वो आपके लिए बेहतर और भी बेहतर है, आप सागर के साथ जा सकते हो। विशाल, सौरभ नंदल मैं बोला ये इंपॉर्टेंट होंगे इसलिए मैंने उनको रखा है, और ऑलराउंडर सेक्शन में नीरज के अलावा ज़्यादा अच्छा ऑप्शन कोई भी नहीं है तो मैंने उनको रखा है। भारत को कैप्टन किया है, ये डिपेंडिंग अपॉन मैं यहाँ पे वही कि बेंगलुरु बुल्स जीतेगी तो उसके जो है पे होप में मैंने इनको कैप्टन किया है। आप चाहो तो स्विच भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप स्विच भी कर सकते हो, क्योंकि दोनों टीम्स जो है पे बॉटम वाली हैं तो कुछ भी हो सकता है, कोई भी जीत सकता है। तो आप चाहो तो अजिंक्य पवार कैप्टन करके वाइस कैप्टन भरत हुड्डा भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों लगभग एक ही कैलिबर के प्लेयर हैं, थोड़ा हल्का भरत बेहतर लगता है हाइट के बेसिस पे और सारी चीज़ें में, तो उनका टीम भी अच्छा कर रहा है, तो ऑल आउट वाले पॉइंट भी थोड़े अक्यूमुलेट होंगे, तो इसीलिए मैंने सोच के उनको कैप्टन किया। तो फिलहाल ड्राफ्ट कॉम्बिनेशन है, जो फाइनल कॉम्बिनेशन होगा वो आपको मिलेगा टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से पहुंच सकते हैं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हैं do subscribers and जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑल पे प्रेस जरूर करना। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ नए साल में। Until then this is TheVolleyGeek signing off.